नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। DSSSB 2023 आयु सीमा घटाने से संबंधित याचिका पर जवाब जो है वो मांगा गया है, उसको हम यहाँ पर समझते हैं और ये पीजीटी से रिलेटेड जवाब मांगा गया है। इसमें आयु सीमा घटाने पर नई दिल्ली से न्यूज है, जिसमें राजधानी के सरकारी स्कूलों में पीजीटी यानी स्नातकोत्तर शिक्षक बनने की जो अधिकतम उम्र सीमा है वो घटाए जाने पर केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण जो कैट है उसने दिल्ली सरकार, उपराज्यपाल और साथ ही साथ संघ लोक सेवा आयोग से जवाब मांगा है। तो थोड़ा सा भी आपको पास्ट हिस्ट्री को समझना पड़ेगा। सबसे पहले तो समझिए ये कैट क्या है। तो कैट की अगर थोड़ा सा बात करते हैं तो केंद्रीय प्रशासनिक प्राधिकरण या अधिकरण इसको हम कहते हैं। इसके अंतर्गत आपका जो भी पदों पर नियुक्ति होती है, भर्ती होती है, सेवा की शर्तों से संबंधित विवाद होते हैं, शिकायत होते हैं, उसको निर्णय लेने का प्रावधान जो है इसके अंतर्गत रखा गया है। साथ ही साथ जो सीएटी है वो एक विशेषज्ञ निकाय है जो त्वरित और प्रभावी न्याय जो है वो देती है और किसी भी उच्च न्यायालय का वर्तमान या सेवानिवृत्त न्यायाधीश इसका अध्यक्ष जो है वो होता है। और अगर कैट कोई आदेश देता है तो समझ लीजिए उच्च न्यायालय के समक्ष संविधान का यह अनुच्छेद यूज करते हुए एक रिट याचिका के माध्यम से इसको चुनौती भी दी जा सकती है। कैट तो आप समझ गए होंगे। तो कैट ने इन सभी से जवाब मांगा है। कैट के सदस्य आनंद माथुर और मनीष गर्ग की जो पीठ है उसने दिल्ली सरकार की जो अधिसूचना थी उसको चुनौती दी जाने वाली याचिका पर विचार करते हुए ये आदेश दिया। तो एक्चुअल में क्या हुआ था कि पिछले साल अक्टूबर सितंबर का महीना था जिसमें आपका एक नोटिफिकेशन DSSSB की तरफ से निकाला गया था, जिसमें आयु सीमा को पहले 36 और किसी किसी में 40 भी थी, उसको घटा करके आयु सीमा को 30 जो है वो कर दिया गया था। और जो एज लिमिट 30 कर दी गई थी, इसी को लेकर के एक याचिका जो है वो दायर हुई और उस याचिका पर विचार करते हुए ये आदेश जो है कैट के जो सदस्य हैं उनके द्वारा दिया गया। क्लियर है? तो दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बोर्ड को भी नोटिस दिया गया है। साथ ही साथ इसमें अनुराग कुमार सहित 30 छात्र जो हैं उनकी ओर से दिल्ली सरकार की अधिसूचना के खिलाफ कैट में चुनौती जो है वो दी गई थी। दिल्ली सरकार की अधिसूचना वही अधिसूचना जिसमें एज लिमिट को घटा करके 30 कर दिया गया था पीजीटी के लिए। साथ ही साथ याचिकाकर्ता की ओर से अधिवक्ता अनुज अग्रवाल ने यह भी कहा कि पीजीटी बनने की अधिकतम उम्र सीमा घटाए जाने से लाखों छात्र शिक्षक भर्ती में आवेदन करने से वंचित रह जाएंगे। याचिका में यह भी कहा गया कि 1975 में सरकार ने पीजीटी के लिए दिल्ली में अधिकतम जो उम्र सीमा थी वो 36 साल जो है वो तय की थी। मैंने कहा ना पहले 36 थी, लेकिन सितंबर 2022 में दिल्ली सरकार ने इस नियम में बदलाव करते हुए अधिकतम उम्र सीमा को घटा करके 30 साल कर दिया था। तो अधिवक्ता अनुज अग्रवाल ने पोस्ट ग्रेजुएट के साथ बीएड होना अनिवार्य है, ये भी आपका नोटिफिकेशन उसी समय निकला था। आपको पता है अगर आप पीजीटी जो है वो भरना चाह रहे हैं तो बीएड उसके लिए पहले अनिवार्य नहीं था, आप पोस्ट ग्रेजुएशन के थ्रू भी उसको भर सकते थे और पोस्ट ग्रेजुएशन के थ्रू भरने के बाद साथ-साथ में बीएड कर सकते थे। परंतु जब ये नोटिफिकेशन 30 साल एज घटाने वाला आया था, उसी समय पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ बीएड को भी अनिवार्य कर दिया गया था पीजीटी के लिए। तो ऐसे में ये योग्यता अगर प्राप्त करनी है तो जाहिर सी बात है ज्यादा समय लगेगा। तो एक छात्र 25 वर्ष की आयु तो ऐसे ही उसकी क्रॉस हो जाती है, तो 30 साल उस एज को किस बिहाफ पर रखा गया है वही सूचना मांगी गई है। साथ ही मैं आपको एक और पॉइंट दिखाता हूं कि दूसरे राज्यों का उदाहरण भी यहां पर लिया गया, जिसमें कैट को यह भी बताया गया कि दूसरे राज्यों में इस पद के लिए उम्र सीमा 35 से 45 साल तक है। उत्तर प्रदेश में तो कोई पीजीटी के लिए कोई सीमा ही नहीं है, 50 साल के हैं तो भी आप भर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में पीजीटी के लिए अधिकतम उम्र सीमा 45 है, तेलंगाना 44 है, असम 43 है, उत्तराखंड 42, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश में अधिकतम उम्र सीमा 40 है, जबकि केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षक नियुक्ति के लिए 35 साल उम्र तय है। और ये भी मैं बता दूं कि पोस्ट कोड के हिसाब से एज अलग-अलग होती है। जैसे एक नोटिफिकेशन मैं आपको पिछला दिखाता हूं जो कि 20 जुलाई 2022 को वैकेंसी निकली थी। तो यहाँ पर जैसे देखेंगे टीजीटी के लिए अलग-अलग एज है, पर हम पीजीटी की बात करते हैं, मेन फोकस ही हमारा जो केस है वो पीजीटी से रिलेटेड है। तो पीजीटी म्यूजिक मेल में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एज लिमिट आपको 36 साल जो है वो देखने को मिलेगी, जो कि पहले से आपका था क्योंकि ये पहले का नोटिफिकेशन है। इसी प्रकार फाइन आर्ट्स में देखेंगे तो 36 साल, इसी प्रकार उर्दू मेल में देखेंगे तो 36 साल, परंतु कुछ पोस्ट ऐसे भी देखने को मिलते हैं जैसे पीजीटी कंप्यूटर साइंस मेल, जहां पर ये 30 साल पहले से ही थी, यानी कुछ पोस्ट को लेकर के ही आपकी जो एज लिमिट है उसको घटाया गया था। वो कुछ नहीं थे, मतलब लगभग सभी आ गई थी, एक आधों को छोड़ करके। और अब वो नोटिफिकेशन जिसमें इन सभी पोस्ट को लेकर के बात की गई थी। मैं कोशिश ये करता हूं कि हर चीज आपके लिए बेहतर से बेहतर ढूंढ करके लाऊं ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हो सकें। तो इसमें टोटल 19 सब्जेक्ट ऐसे देख रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर से संबंधित ही आपके यहाँ पर हैं, पीजीटी से संबंधित, जिसमें अगर आप देखेंगे एज लिमिट की बात जो की गई है उसको हम डायरेक्ट दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए विषय भी दे रखे हैं, वही सभी जो ऊपर हमने देखे थे, पीजीटी के लिए ही है ये। और यहाँ पर नीचे आप देखेंगे तो एज लिखी 30 वर्ष से अधिक जो है वो नहीं होनी चाहिए। तो ये जो एज लिमिट आपकी 30 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए ना, इसी को लेकर के विवाद है, याचिका इसी को लेकर के दायर की गई थी।
उम्मीद करते हैं सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि क्या कहा जा रहा है इस न्यूज में और क्या कहा जा रहा है इस नोटिफिकेशन में। फिर भी यदि आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट में लिख करके आप पूछ सकते हैं। अब देखने ये होगा कि क्या कुछ जवाब दाखिल जब किया जाता है, मांगा गया ना जवाब, उसके बाद क्या कुछ निर्णय लिया जाता है जो आगामी नोटिफिकेशन जारी होगा। तो जो भी कुछ अपडेट होगी हम आपको देते रहेंगे। तो इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके अवश्य जुड़ जाइएगा। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कीजिएगा और लोग साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।